असलाम लेकुम फ्रेंज आज हम आपको ग्रिल चिकन तंदूरी बर्गिदनाने की रेस्पी बता रहे हैं सबसे पहले हमने चिकन ले लिया है उसके फिले करके उसको कटिंग करके अच्छी तरीके से हमने हमिक कर लिया है अब इसके लिए जो हमें इंड्रीडियंट्स रहे हैं आपको लिखाते हैं 1.5 tablespoon salt, 1 tablespoon coriander powder, 1 tablespoon cumin powder, 1 tablespoon garlic powder 1 teaspoon half tablespoon sentences तंदूरी मसाला, 1 tablespoon red chili powder, 1 tablespoon garlic powder और एक lemon juice चिकन खो हमने एक बाव्ल में डाल लिया, इसमें आपने 4000eten लेया है योगर्ट उसके बाद इसमें salt half tablespoon lemon juice ये ginger powder red chili powder इंकी coriander powder cumin powder garlic powder ये तंदूरी मिसाला हूँ और ये थोड़ा सामने इसमें food color डला सिफ one pinch और ये जो तंदूरी मिसाला है ये इसलिए डला कि इसका taste और color बहुत प्यारा हैबा अब इन सब चीज़ों को हमने अच्छी तरी कैसे मिक्स कर लेना है आज गो ऑजो तुरून हमारा पहल अच्छी तरी के मिक्स हो गया है अब भुटन आपके लिए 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 रगगत इंदू बपरना नीया ने टाम के अड़ लूज़े दूखे है, अब आमने इस को घुरिल करना ने गर्म अटेना आप बना हैं इसमे न्याम को घुक ऑ शब दामा अने अग्रिल पन यापे मार गरम हो तुका है, अब आमने इसमे और नुदाओ नेशा ने अपना ने इसमे आप, आमन जब जए कि ढँखा झाइ। कर दो कर दो कि अची हुआ है... मिले हाएं से लाजे कि अची है, औरके अची है... कर दोंग से पाइब कर दो आगे हैं अब क्यों कर एक चीज स्लाइस नप देना है और इसको आपने कवर कर देना है चीज के मेल्ट होने तक चिकन अब अफ्राई हो चुका है, बहुत इच्छा अब ने बर्गर को बढ़ना उंको ग्रिल करने के लिए प्रियल पैंग गरम किया है और उसके उपर हमने टालना है बटर के बटर को हमने किसी ब्रश से पूरे ग्रिल पैंग पैसे कर लेगा है झाल झाल कर्चुप कर्चुप इसके बद सैलेगा ने राड़ी किया था परक्यो के लिए सबसे पहले हमने इसके उपर एक नाल लाटिस यह हमार पास टोमाटोज है इसके बद कर्चुप अन्यन अचुप अचुप इसके बद लिए डी तर्फ आपने ने लेगा चिकन का पीज़ परक्यां यह इसके बदी अच्शाज का पास परक्यांटोज सबस्ताटी ने रही हमने दालने है इसके बदोगशना है यह मारा बर्गर रडियो गे